So in today's video we are going to discuss about heat equation और इस वीडियो से पहले भी मैं इस टॉपिक के बारे में डिस्कस कर चुकी हूँ। लास्ट दो I think दो से तीन वीडियोस आपको इस टॉपिक पे मिल जाएंगी। एंड uh, जो हीट इक्वेशन की पहले मैंने प्रीवियस वीडियोस बनाई थी उसमें जो कुछ भी डिस्कस किया हुआ था वो हम थोड़ा सा समराइज़ करके इस वीडियो में देखेंगे। तो आज की जो आज का जो लेक्चर है वो बेसिकली इस टॉपिक पर है कि कब आपको कौन से फॉर्मूले को या किस तरीके से सोल्यूशन निकालना है डिफरेंट डिफरेंट केसेस में, वो आप लोगों को पता लगेगा। और फिर हम कुछ एग्जाम्पल की हेल्प से ये समझेंगे कि किस तरीके से आपको उन फॉर्मूलेज़ को या सोल्यूशन निकालने का जो फॉर्मूला आपको मैं बताऊंगी उनको अप्लाई कैसे करना है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला जो केस है हीट इक्वेशन का सोल्यूशन निकालने का, उससे रिलेटेड जो है डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, तो सोल्यूशन आप लोगों को याद रखना है। इस केस में जो हमारा हीट इक्वेशन है वो है वन बाई के यू टी, या फिर इसको हम लिख सकते हैं U T is equals to K U X X. Previous video में मैंने आप लोगों को बताया था कि जो हीट इक्वेशन होती है हमारी वो कुछ इस तरीके से होती है, ए स्क्वायर एंड यहाँ पर आ जाएगा एक्स। ओके, तो यहाँ पर जो मैं ए स्क्वायर इस्तेमाल कर रही हूँ, और या फिर आप इसको इस तरीके से लिख लिखिए या फिर इस तरीके से लिखिए, बट होता क्या है कि आप अगर एक फॉर्म याद करके चल रहे हो, सपोज करो आपने ये ए स्क्वायर वाली जो फॉर्म है इसको याद करके आप चल रहे हो, तो आप उसी सेम फॉर्म को याद रखिए, आप स्विच मत करिए, क्योंकि अगर आप ए स्क्वायर की काफ़ी सारी बुक्स में ए स्क्वायर करके अगर लिखा होता है तो उसी के अकॉर्डिंगली उसका सोल्यूशन होता है। फिर हम जो है ए का इस्तेमाल वहाँ पर करते हैं, मतलब सॉल्यूशंस पे डिपेंड करता है। अगर वो आपको ए सॉल्यूशन मेंशन कर रहा है इक्वेशन में तो उसी के अकॉर्डिंगली उसका, सॉरी, अगर वो इक्वेशन में ए स्क्वायर मेंशन कर रहा है तो उसके सॉल्यूशन उसी के अकॉर्डिंगली बनाया गया है। अगर वो के इस्तेमाल कर रहा है सिर्फ तो उसका सॉल्यूशन उसके अकॉर्डिंग है। तो आपको एक ही फॉर्म अपने माइंड में रखनी है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर सिर्फ के इस्तेमाल कर रही हूँ तो अब मैं जो सॉल्यूशन लिखूँगी वो सिर्फ के के लिए है, ठीक है, ए स्क्वायर की फॉर्म के लिए नहीं है। दोनों ही करेक्ट है, basically it's a constant, but आप जो सोल्यूशन बनाया गया है उसके अकॉर्डिंगली अगर आप के सपोज करो ए स्क्वायर याद रखते हो और सोल्यूशन जो है वो के के अकॉर्डिंगली अप्लाई करते हो, फिर आपका आंसर जो है वो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी हो गई हीट इक्वेशन। एक्स जो है वो हमें मेंशन है कि वो ज़ीरो से ज़्यादा और एल से कम है। बाउंड्री कंडीशंस हमें गिवन है, मतलब ज़ीरो टी पर और एल टी पर ये ज़ीरो के बराबर है, T is greater than is equals to zero, और ये तो हमारी हो गई बाउंड्री कंडीशंस, ठीक है, बाउंड्री कंडीशंस।
इनिशियल कंडीशन हमें गिवन है u x zero is equals to f x. तो इसका सोल्यूशन आपको कैसे मिलेगा? Solution is u x t is equals to summation, the summation is running from n is equals to 1 to infinity dn sin n pi x by L e to the power minus k n square pi square t by L square. Okay, यहाँ पर जो डी एन की वैल्यू है वो हमें कैलकुलेट करनी होती है और ये होता है two by L is equal, uh, sorry, uh, this is integrated, function is integrated from 0 to L f x sin n pi x L and dx, ठीक है। और सोल्यूशन जो होता है वो आपका यूनिक होता है। अब इस चीज़ को समझते हैं। अ, इसका जो प्रूफ है वो भी आप लोगों को मिल जाएगा। जो फर्स्ट वीडियो मैंने बनाई थी हीट इक्वेशन से रिलेटेड, उसमें मैंने इसका प्रूफ बताया था कि इस, इसको हमने निकाला कैसे, ठीक है, तो आप वो देख सकते हो। ओके, तो हमने बात की थी यहाँ पर जो एल मैं मेंशन कर रही हूँ वो क्या है, एक तरीके से होमोजीनियस लेंथ है। एक बार है सपोज करिए हमारे पास, तो जो उसकी लेंथ है वो एल है, ठीक है, length is L. That's why we are saying कि यहाँ पर जो हम एक्स इस्तेमाल कर रहे हैं वो ज़ीरो से ग्रेटर है और हमारा एल से लेस है। तो एल यहाँ पर स्मॉल एल लिख देती हूँ, ये हमारी लेंथ है। टी यहाँ पर हम टाइम के लिए बात कर रहे हैं। तो जब मैंने प्रूफ डिस्कस किया था तो मैंने बताया था कि हम एक, अ, सपोज करो एक बार ले रहे हैं और जो उसका एक्सट्रीम एंड है उस पर हमने टेम्परेचर जो है वो, अ, ज़ीरो टेम्परेचर है। यहाँ पर आप Boundary Condition देख सकते हो, ज़ीरो टी, ज़ीरो मतलब जो ये इनिशियल पोजीशन है, एक्स की जो प्लेस पर देखिए, ये जो यू एक्स टी है तो आप एक्स के प्लेस पे देखिए जो Boundary Condition एक बार ज़ीरो लिया गया है, एक बार एल लिया गया है, मतलब ये ज़ीरो, एक ये वाला आपका एक्सट्रीम एंड और फिर एल ये वाला extreme end at time T. तो ये हमने टेम्परेचर जो है वो ज़ीरो लिया हुआ है, ठीक है। ये तो हमारी Boundary Conditions हो गई। और you x zero पे हमने एफ एक्स इनिशियल कंडीशन हमने मेंशन कर रखी है, ये हो जाएगा हमारा एफ एक्स। तो मैंने इसमें आपको बताया था कि अगर हमने एक बार लिया हुआ है और उसका एक्सट्रीम एंड का जो टेम्परेचर है वो ज़ीरो है और वो जो बार है वो होमोजीनियस लेंथ की है। होमोजीनियस लेंथ बोलने का मतलब कि वो जो उसकी जो थिकनेस है वो थ्रू आउट दी बार जो है वो सेम है, ओके। तो इस ऐसे केस में आप जो उसका सोल्यूशन है वो कुछ इस तरीके से निकाल सकते हो। आपको क्या करना है, डी एन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, मतलब डी एन जो है पहले आप डी वन कैलकुलेट करोगे, डी टू कैलकुलेट करोगे, डी थ्री कैलकुलेट करोगे और उसका समीशन, मतलब ये जो डी एन है ये पूरा इसका समीशन होगा, ठीक है। और उसको सॉल्व करके हमें आंसर मिलता है, जो सॉल्यूशन मिलता है, और सॉल्यूशन हमेशा यूनिक होता है। अब आप ये सोचोगे कि हम डी वन डी टू इनको कैलकुलेट करेंगे कि करके तो बहुत टाइम लग जाएगा, वो मैं आप लोगों को बताऊँगी कि किस तरीके से इसको सॉल्व किया जाता है, ठीक है। तो अभी आपको बस ये ध्यान रखना है, अ, कब कौन से केस में हम कौन से फॉर्मूले को इस्तेमाल करेंगे।
लास्ट वीडियो में जो आई थिंक इससे प्रीवियस वीडियो जो मैंने हीट इक्वेशन की अपलोड की थी उसमें मैंने आप लोगों को एक फॉर्मूला बताया था। वो बेसिकली फॉर्मूला आपको यूज़ कम करना है। मैंने एक चीज़ ये कहा था कि जब आपका डोमेन जो है वो इनफाइनाइट होना चाहिए तब आप इस फॉर्मूले को इस्तेमाल कर सकते हो। तो वही इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट आप ये मान लो वही एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है इस फॉर्मूले के बारे में। हीट इक्वेशन, हीट इक्वेशन अगर हमें निकालना है इन infinite domain, ओके, जो पहला वाला मैंने अभी आपको डिस-, आपके साथ डिस्कस किया कि फॉर्मूला सॉल्यूशन निकालने का तरीका, वो कब आप इस्तेमाल करोगे जब आपको बाउंड्री कंडीशंस कुछ उस तरीके से गिवन हो और इनिशियल कंडीशंस वैसे गिवन हो, ठीक है, तो वो सॉल्यूशन हम इस्तेमाल करेंगे। अगर आपको मेंशन है कि जो हीट इक्वेशन है वो infinite डोमेन का है, ठीक है, तो उस केस में हम कैसे सॉल्व करेंगे, पहले मैं हीट इक्वेशन लिख देती हूँ, U T K U X X, okay, double differentiate with respect to x, और क्योंकि infinite डोमेन की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो हमारा एक्स है वो हमारा माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी के बीच में है, कुछ इस तरीके से। आप चेंज, जो चेंजेस है वो ये देख सकते हो कि हमने जब इसमें एक्स की बात की थी तो ये आपका जो है एक फिक्स्ड, एक फिक्स्ड इंटरवल से है, मतलब ज़ीरो टू एल से, वेर एज यहाँ पर जो हम एक्स की बात कर रहे हैं हमारा जो डोमेन है वो infinite डोमेन है, और जो कंडीशंस इसमें हमें गिवन है you x ज़ीरो वो हमारी एफ एक्स, मतलब इनिशियल कंडीशन तो वही सेम ही है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन कैसे निकलेगा, U X T, U X T is equals to one by two under root pi K T minus infinity to infinity और F Y exponential e to the power minus x y, x minus y का होल स्क्वायर फोर के टी, और यहाँ पर आ जाएगा डी वाई। आप इसको इस तरीके से लिखो या फिर, अ, U X T this is equals to, मैंने जो लास्ट वीडियो में ऐसे मेंशन किया था, इस टू को आप अंदर ले जाओगे तो ये फोर पाई के टी हो जाएगा, ओके। और ऐसे लिख रहे हो मतलब minus infinity to infinity run कर रहा है। फंक्शन हमारा एफ वाई था, this was D Y minus x minus y का होल स्क्वायर फोर के टी, ठीक है। तो ये हो गया इसका सोल्यूशन। और ये इससे रिलेटेड तो मैंने आपको एक दो एग्जाम्पल्स भी बताए थे उस वीडियो में, एक एग्जाम्पल था I guess heat equation का, ओके। तो इसको ये आप वहाँ से भी देख सकते हो और हम इस वीडियो में भी इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया heat equation in infinite domain. Heat Equation with non homogeneous boundary condition, short में लिख देती हूँ। ओके, सो हीट इक्वेशन यहाँ पर हमें मेंशन है U T is equals to X U X X. यहाँ पर जो एक्स की वैल्यू है, यहाँ पे बस जो पहला केस डिस्कस किया था और जो ये वाला केस है, इसमें जो बस डिफरेंस है वो हमारे boundary condition, non homogeneous boundary condition का ही बस डिफरेंस है। तो एक्स की वैल्यू जो है वो आपकी ज़ीरो टू एल है, T is greater than zero. Boundary conditions हमें क्या गिवन है, zero to T. Boundary condition में डिफरेंस आपको मिलेगा, ये सी वन है, मैं आपको बता भी देती हूँ डिफरेंस किस तरीके से, and this is equals to C two. अगर आपने पहला जो केस था उसमें आपने ये देखा कि जब मैंने Boundary Condition लिखी थी तो कुछ इस तरीके से मेंशन किया था, this is equals to L पर ये आपका ज़ीरो के बराबर था, ठीक है। ये मैंने Boundary Condition लिखी थी जो एक्सट्रीम एंड्स पे हम बात कर रहे थे। इस वाले में आप देख रहे हो कि इसके लिए अलग वैल्यू गिवन है सी वन और इसके लिए अलग वैल्यू है सी टू, तो ये नॉन होमोजीनियस है। होमोजीनियस होता है तो आप आप ऐसे रिलेट कर लो या ऐसे याद रख लो, जब होमोजीनियस होता है जो इक्वेशन तो हम is equals to zero mention होता है हमें, क्योंकि ये नॉन होमोजीनियस है तो आपको एक you zero T पर सी वन मिल रहा है और एल वाले केस में आपको सी टू मिल रहा है, तो ये Non homogeneous Boundary Condition हो गई। दोनों के लिए आपको अलग अलग वैल्यूज़ मिल रही है। यही चेंजमेंट है आपके, यहाँ से ही आपको हिंट मिलेगा, पता चलेगा कि कब हमें ये थर्ड वाला केस, मतलब इसके लिए जो सोल्यूशन मैं लिखने वाली हूँ वो आपको कब इस्तेमाल करना है। इनिशियल कंडीशन आपकी सेम रहेगी, that is U X zero is equals to F X. ये आपके अभी तीनों, मतलब कि क्वेश्चन में आपको ये जो एफ एक्स होगा वो आपको गिवन होगा, तो तीनों ही तीनों ही केस में मैंने सेम इनिशियल कंडीशन लिखी है, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली वेरी होता चला जाएगा। तो सोल्यूशन क्या है, ये मेन है, हमें निकालना है U X T. So solution will be V, इस फॉर्म में रहेगा V X T plus A X plus B. अब आप सोच रहे होगे कि यहाँ पर ए वी एक्स टी क्या है या ए और बी की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करनी है, तो देखिए ए और बी जो यहाँ पर हम हमें कैलकुलेट करना होगा वो हमें क्वेश्चन में जो बाउंड्री कंडीशंस और जो हमें इनिशियल कंडीशंस गिवन होगी वहाँ से हमें ए और बी की वैल्यू मिलेगी। यहाँ पर जो वी एक्स टी है वो एक्चुअली एक सोल्यूशन होगा इसकी कोरस्पॉन्डिंग होमोजीनियस हीट इक्वेशन का। वो मैं आप लोगों को एग्जाम्पल की हेल्प से बताऊंगी कि किस तरीके से इसका सोल्यूशन निकाला जाएगा। ये भी एक तरीके की हीट इक्वेशन ही है, तो यहाँ पर मैं मेंशन कर देती हूँ इस वी एक्स टी के लिए, this is basically a corresponding homogeneous heat equation. तो ये हो जाएगा आपके पास V T is equals to K V X X, और इसकी जो हमें Boundary Condition गिवन है वो कुछ इस तरीके से होगी, zero T is equals to V L T is equals to zero. तो मैंने अभी बताया कि ये आपकी corresponding Corresponding main is homogeneous, homogeneous heat equation. Okay, जैसे ही ये वर्ड आपका होमोजीनियस वर्ड आ जाता है तो आप ये ध्यान रखिए जो बाउंड्री कंडीशंस हैं आपको, ये बाउंड्री कंडीशन आपने केस वन में देखी थी, ठीक है, इज इक्वल्स टू ज़ीरो के बराबर, वही सेम लिख रखा है। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि यहाँ पर हम होमोजीनियस हीट इक्वेशन का जो ये जो वी है उसकी हेल्प से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो बाउंड्री कंडीशंस जो है पहले वाले केस की तरह बिल्कुल सेम है, इनिशियल कंडीशन भी आपको वही सेम मिलेगी we x zero, क्योंकि हम एफ एक्स का इस्तेमाल यू वाले के लिए फंक्शन के लिए कर रहे हैं तो मैं यहाँ पर इसको जी एक्स नाम दे देती हूँ और इसका सोल्यूशन जो है वो आपको मिलेगा V X T summation D N sine, मतलब जैसे आप पहले के वाले केस में आपने निकाला था ना सोल्यूशन, एग्जैक्टली वही सेम ही है, कोई डिफरेंस नहीं है। E to the power minus N square pi square T by L square. Okay, और डी एन की वैल्यू वैसे ही कैलकुलेट करनी है आपको, two by L zero is equals to sorry zero this G X का फंक्शन, इसका इंटीग्रेशन करना है हमें from zero to L sine n pi x by L D x. तो कोई चेंजमेंट नहीं है, होमोजीनियस की हेल्प से ही वहाँ से निकालना है। जो आप जब आप ये सोल्यूशन आपको ये सोल्यूशन मिल जाएगा तो हम इसमें पुट करेंगे। एक्चुअली मेन तो यही हमारा सोल्यूशन है, ए और बी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे और ये जो we x T है वो होमोजीनियस वाले केस की हेल्प से हम सॉल्व करेंगे। सबकी वैल्यू हम इसमें पुट कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा solution of heat equation with non homogeneous boundary condition. यहाँ पर जो हम एल का इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब वो हमें मेंशन होगा, सपोज करो ऐसे गिवन है कि जो एक्स की वैल्यू है ये आपकी कुछ इस तरीके से गिवन है, ज़ीरो टू ऐसे गिवन है, ठीक है। तो एल की वैल्यू वो आपको यहाँ से पता लग जाएगी। तो ये जो हम यहाँ पर एल इस्तेमाल कर रहे हैं या यहाँ पर मेंशन कर रहे हैं वो आपको कंपेयर करके मिल जाएगा। अगर नहीं गिवन है, मतलब अ, अगर कोई पर्टिकुलर कांस्टेंट वैल्यू नहीं गिवन होगी तो वहाँ पर एल मेंशन होगा, अगर वो इन्फाइनाइट डोमेन नहीं है तो, ठीक है। तो आप उसको एज it is L भी रहने दे सकते हो। तो केस वन का को हम इंक्लूड कर रहे हैं उसमें वी के पार्ट को कैलकुलेट करने के लिए, बाकी फिर इसमें पुट कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा नॉन होमोजीनियस केस का सोल्यूशन। दो केसेस और रह गए हैं जिसमें से एक केस आपका है heat equation, heat equation when both ends, both ends are insulated. इसके लिए हमारे पास जो सोल्यूशन है वो थोड़ा डिफरेंट है। एंड एक केस और है heat kernel के बारे में, heat kernel. तो इन दोनों टॉपिक्स को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अदरवाइज़ मुझे आपको इन मतलब जो लास्ट हमने केसेस डिस्कस किए उसके एग्जांपल्स भी बताने हैं कि उसको अप्लाई कैसे किया जाता है। अभी हम सारा डिस्कस करेंगे, थोड़ा मैसअप हो जाएगा। तो इन दोनों टॉपिक्स के लिए हम जो नेक्स्ट वीडियो है उसके लिए रखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अब हम एग्जाम्पल से। तो ये ध्यान रखना है आपको कि दो केसेस अभी और हैं, इंसुलेटेड का और heat kernel का। इसमें भी आपको heat kernel में दो केसेस मिल जाएंगे, होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस पे बेस्ड, और दोनों का सोल्यूशन जो है थोड़ा डिफरेंट है। डिरिचले कंडीशंस पे बेस्ड, मतलब कंडीशंस जो होंगी वो डिरिचले की होंगी, तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इनको। पहला एग्जाम्पल फंक्शन हमें गिवन है u x t is equals to one by root t e to the power minus x square by four t. ये होगा t greater than is equals to के केस में, where x belongs to R in both the cases, t is less than is equals to, if t is less than is equals to zero then हमारा जो फंक्शन है वो ज़ीरो है। एंड हमसे पूछा है कि ये सोल्यूशन होगा हीट इक्वेशन का कौन से केसेस में। पहला है एक्स टी, जहाँ पर हमारा एक्स आर से बिलोंग कर रहा है और टी आर से बिलोंग कर रहा है। सेकेंड केस में एक्स टी, एक्स जो है आर से बिलोंग कर रहा है, t is greater than zero, इसमें डिफाइन होगा but not in the set x t where x belongs to R but t is less than zero. मतलब बोल रहा है इस केस में होगा और इस केस में नहीं होना चाहिए। बी ऑप्शन में ये ऑप्शन ये बोला गया है। थर्ड में बोला गया है कि एक्स टी होगा और जहाँ पर एक्स एंड टी दोनों ही आर से बिलोंग कर रहे हैं बट इसमें ज़ीरो ज़ीरो वाला जो पेयर है उसको नहीं लेना है। लास्ट वन इज़ कि एक्स तो आर से बिलोंग कर रहा है and t should be greater than minus one. तो हमें ये पता करना है कि ये सॉल्यूशन होगा कौन से केस में, ये सॉल्यूशन होगा हीट इक्वेशन का। देखिए अगर हम हीट इक्वेशन की बात करें तो वो कुछ इस तरीके से होता है, curly u by curly t is equals to, अगर आप के लेना चाहते हो तो मैं अभी यहाँ पे के मेंशन कर लो और अदरवाइज़ कोई कांस्टेंट सी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर। अगेन ठीक यही है कि आप एक ही फॉर्म याद रखिए, आप दोनों फॉर्म याद रखोगे तो आपको ज़रूर सॉल्यूशन में कंफ्यूजन होगी, ठीक है। तो आप अपने माइंड में एक ही फॉर्म रखिए। तो अगर हम हीट इक्वेशन की बात करें तो ये कब होगा, अगर कर, जब आप u को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हो, मतलब ये एग्जिस्ट करना चाहिए आपका u, ये एग्जिस्ट करना चाहिए, curly u by curly t exist करना चाहिए उन पॉइंट्स पर जिस पे भी वो हीट इक्वेशन जो है वो डिफाइन हो रखी है। अगर आ, क्योंकि वैसे तो मैं you x T इसमें ही देखें तो एक्स एंड टी ये जो है जब ज़ीरो ज़ीरो की मैं बात करूँ तो उस पर डिफाइंड नहीं है। अभी मैंने curly u by curly t जो है वो नहीं सॉल्व किया है, बट मैं वैसे अब अभी आपको बता रही हूँ कि अगर जब x और t दोनों ही ज़ीरो हो जाता है तब वो डिफाइंड नहीं होगा। आप जब दोनों को ज़ीरो कर देते हो तो वो डिफाइन नहीं होगा, बट ये अभी u की वैल्यू है। We are concerned with curly u by curly x और curly u by curly t, इनका एग्जिस्ट होना ज़रूरी है क्योंकि ये हमारी हीट इक्वेशन है। ओके, तो आपको क्या करना है, ये जो you mention है इसका आप एक बार x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे और इसका एक बार t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे और वहाँ से आप ये देखिए कि कौन से पॉइंट पर आपका जो हीट इक्वेशन है वो डिफाइन नहीं है। जैसे कि अगर मैं curly u by curly x निकालूँ तो one by root three root t जो है वो एज अ कॉन्स्टेंट ट्रीट होगा, उसको मैं एज इट इज़ लिख सकती हूँ। और एक्सपोनेंशियल वाले पार्ट का जब मैं डिफ्रेंशिएट करूँगी तो एक बार तो ये एज इट इज़ हो जाएगा और वापस से इसका जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस फोर, ये तो आपका कांस्टेंट पार्ट हो गया, इसका करेंगे तो सॉरी ओके, तो ये हो जाएगा टू एक्स। यहाँ पर इसको कैसे लिख सकते हो, आ, मैं इस टू एक्स को यहाँ पर ही लिख देती हूँ टू एक्स। तो सारे पेयर्स के लिए ये ओके है, पर जब आप ये वाला ज़ीरो ज़ीरो वाला पेयर लोगे ज़ीरो ज़ीरो, तो ये एक आपके पास जो है नॉट डिफाइंड टर्म बन जाएगी। तो एग्जिस्ट कौन कब नहीं करेगी, जब मैं ज़ीरो ज़ीरो इंक्लूड करूँगी। तो यहाँ पर जैसे कि पहला ऑप्शन है कि हर एक्स और टी की वैल्यू जो आर से बिलोंग कर रही है उसके लिए आ, ये सोल्यूशन हो जाएगा। Then t is greater than one, तो आपका जो ज़ीरो ज़ीरो वाला केस है माइनस वन ये रहा, इससे ग्रेटर मतलब ये वाला पोर्शन आपका ज़ीरो ज़ीरो आपका ये है, तो यहाँ पर भी लास्ट वाले केस में भी ज़ीरो ज़ीरो वाला जो पेयर है वो इंक्लूड हो जा रहा है। सी ऑप्शन इज़ करेक्ट क्योंकि वो बोल रहा है कि सबके लिए हो जाएगा बट ज़ीरो ज़ीरो के लिए नहीं होगा। ये पार्ट बी का क्वेश्चन है तो एक ही ऑप्शन करेक्ट होगा, यहाँ से वैसे पता चल रहा है। दूसरा ये कह रहा है कि टी ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए, मतलब t greater than minus one वाला बोला था, सॉरी सॉरी ये मैंने आपको एक्स के लिए बता दिया डोमेन। टी माइनस वन ये रहा ना, ये वाला ये वाला पोर्शन होगा और ज़ीरो ज़ीरो भी इंक्लूड हो रहा है। लास्ट लास्ट ऑप्शन की मैं बात कर रही हूँ। बी ऑप्शन की बात करें तो बोला टी ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए होगा और लेस देन वाले पार्ट के लिए नहीं होगा। तो ये भी इसलिए भी इनकरेक्ट है क्योंकि हमें टी की नेगेटिव या पॉजिटिव वैल्यू से पे उस पर इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, बल्कि जब पेयर ज़ीरो ज़ीरो साथ में मतलब ज़ीरो ज़ीरो जो पॉइंट है उस पर ये डिफाइंड नहीं है। तो सी जो ऑप्शन है वो करेक्ट होगा, सबके लिए डिफाइंड है पर ज़ीरो ज़ीरो के लिए नहीं है। सिमिलरली आप जैसे कि मैंने x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया है, आप इसको एक बार y के रिस्पेक्ट में भी डिफ्रेंशिएट करके देख सकते हो। सो you will get, ये हो जाएगा आपके पास minus three by two and u भी लग जाएगा क्योंकि अब हम टी जो है वो दोनों ही इसमें भी है और इस वाले पोर्शन में भी है, ये यहाँ पर भी टी है और इसमें भी है, तो you by we से आप सॉल्व कर सकते हो। This will be x square by four t plus t to the power minus half e to the power minus x square by four t and x square by four into में वन बाई टी का होल स्क्वायर। तो ये आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, आपको curly u by curly x से ही ऑप्शन जो है करेक्ट मिल जाएगा। अगर आप करते हो टी के रिस्पेक्ट में भी थोड़ा सा ये लेंदी जा रहा है, बट यहाँ से भी आपको ये पता लग जाएगा कि जो ज़ीरो बाई ज़ीरो की फॉर्म बन रही है तो वो इस पर डिफाइंड नहीं होगा। ओके, ये जो क्वेश्चन है बेसिकली वो डोमेन पर था कि कौन से डोमेन के पे ये सोल्यूशन आएगा। तो जब डोमेन चेक करना हो तो आप इसी तरीके से चेक करिएगा कि कौन से मतलब डोमेन में सारे जो डोमेन के पॉइंट्स हैं उस पर आपका जो हीट इक्वेशन है वो डिफाइंड है या फिर नहीं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेकेंड क्वेश्चन है, if u x t this is a solution of curly u by curly t is equals to u का डिफ्रेंशिएट x के रिस्पेक्ट में ट्वाइस टाइम, x की जो वैल्यू है वो इससे लेस है और t की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है। इनिशियल कंडीशन हमें गिवन है u की, u x zero पर हमें वैल्यू देता है one plus x sine pi x cos pi x and boundary जो कंडीशन है इसकी u zero T पर देता है वन और वन टी पर देता है टू। ओके, सो ये क्वेश्चन में गिवन है और इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है that is you, हमें मतलब कैलकुलेट करना है इन पॉइंट्स पे one by two one by four पर, one by two one by two पर, इस पर गिवन है कि इसका आंसर मतलब इस पर थ्री बाई टू देगा, इस पर थ्री बाई टू देगा। सी ऑप्शन में गिवन है वन बाई फोर और थ्री बाई फोर पर five by four plus e to the power minus three pi square. Last है you one by four और वन पर देगा five by four plus half e to the power minus four pi square. ये पार्ट सी का क्वेश्चन है, सो मोर देन वन जो है वो करेक्ट हो सकते हैं। हमें सॉल्यूशन uh, निकालने के बाद इन पॉइंट्स पर चेक करना होगा, ठीक है। चारों पॉइंट्स अलग अलग गिवन है तो हमें चारों ऑप्शंस को चेक करना पड़ेगा। दूसरी चीज़, अगर हम देखें इस क्वेश्चन में जो Boundary Condition हमें गिवन है वो कैसी है, Non homogeneous. तो जो केस मैंने आपको बताया था हीट इक्वेशन जब हमें गिवन हो और उसकी Boundary Condition कैसी हो, Non homogeneous, तो जो सोल्यूशन निकालने का तरीका है वो हम इस्तेमाल करेंगे। ओके, और ये जो हमें इनिशियल कंडीशन दी होती है ये हमारी क्या होता है, ये हमें एफ एक्स की वैल्यू गिवन होती है, और ये तो आपको पता ही चल रहा है कि ये हमें हीट इक्वेशन गिवन है क्वेश्चन में। तो इसका जो सोल्यूशन निकालने का तरीका था वो क्या था कि you x T, मतलब जो हमें सोल्यूशन निकालना है ये किसके बराबर होता है, V X T plus A X plus B. जहाँ पर मैंने आप लोगों को ये कहा था, इसको इक्वेशन नंबर वन दे देते हैं। यहाँ पर जो we x T होता है इससे कोरस्पॉन्डिंग होमोजीनियस हीट इक्वेशन होती है और ए और बी की वैल्यू जो है वो हम initial condition boundary sorry initial और Boundary Condition की हेल्प से निकालते हैं। तो Boundary Condition की हेल्प से हम ए और बी की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। We x T के बारे में मैंने आपको और क्या इन्फॉर्मेशन बताई थी कि जो इसका निकालने का तरीका है वो एग्जैक्टली वही जो केस नंबर वन है, हीट इक्वेशन हमें जब होमोजीनियस Boundary Condition गिवन होती है जिस तरीके से निकालते हैं वही सेम तरीका होता है we x T निकालने का। और इसकी जो हमें we x T की जो हमें Boundary Condition गिवन होती है वो ये होती है कि ज़ीरो टी, मतलब जो इनिशियली इनिशियल जो ज़ीरो है, सॉरी Boundary Condition बोल रही हूँ ना, तो ज़ीरो टी और वन टी पर ये हमें वैल्यू देता है ज़ीरो, ये हमें पता होता है इसकी कंडीशन, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। यू की जो हमें Boundary Condition गिवन है उसका इस्तेमाल करके हम ए और बी की वैल्यू को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो पहला जो हमें गिवन है वो ये है you zero T, ये एक हमारा वन के बराबर आएगा। तो आपको क्या करना है, जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पर हम ज़ीरो पुट कर देंगे, ये हमारा ना सोल्यूशन, और जहाँ पर टी है उसको हम एज it is रहने देंगे। तो ये हमें मिल जाएगा वी ज़ीरो टी प्लस, जब हम यहाँ पे पुट करोगे एक्स की वैल्यू ज़ीरो, ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा बी। ओके, एंड ये हमें पता है ये किसके बराबर है, वी ज़ीरो टी हमारा ज़ीरो के बराबर है, तो यहाँ पर बचा बस B is equals to one, B की वैल्यू आ गई। इसी तरीके से जो दूसरा हम, हमें boundary value boundary condition given है, you one T पर टू वैल्यू देता है, तो ये हम कैलकुलेट कर लेते हैं वन टी, जहाँ पर एक्स है वहाँ पर हम वन पुट कर देंगे, one T plus A, B की वैल्यू हमें वन गिवन है तो यहाँ पे वन पुट कर देते हैं, ये गिवन है हमें क्वेश्चन में टू के बराबर है। ये किसके बराबर है, इनिशियल जो Boundary Condition है वी की ज़ीरो के बराबर, तो यहाँ पर ये आ जाएगा ए की वैल्यू वन के बराबर, ठीक है। तो हमने जो हमारा सोल्यूशन है यही हमारा सोल्यूशन है, बस हमें क्या करना है, ए की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, बी की वैल्यू को, और ये जो we x T है इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब इसी सोल्यूशन में आप ए और बी की वैल्यू पुट कर दो, तब हम कहाँ तक पहुँच चुके हैं कि जो ये हमारा you x T solution है this is equals to V X T, A की जगह पर हम वन रखेंगे तो ये आ जाएगा एक्स, और बी की जगह पर रखेंगे हम वन।
अब क्वेश्चन में जो हमें इनिशियल कंडीशन गिवन है कि you x zero इसके बराबर होता है, तो वही हम पुट कर देंगे। तो you x T हो गया, ये तो हमें चाहिए, हमारे पास जो कंडीशन है वो you x zero की कंडीशन है, मतलब ये हमें दे रखा है क्वेश्चन में एफ एक्स। टी की जगह पर आपको क्या रखना है, ज़ीरो रखना है बस। So this is equals to one plus x plus sine pi x cos pi x is equals to T की जगह पे ज़ीरो रखना है तो ये हो जाएगा v x zero plus x plus one. One से वन कैंसिल, एक्स से एक्स कैंसिल, ये हमारा आ गया वी एक्स ज़ीरो पर हमें देता है sine pi x cos pi x. अब यहाँ पर अगर मैं टू से मल्टीप्लाई एंड टू से डिवाइड कर दूँ तो ऊपर जो है वो हमारा फॉर्मूला बन गया साइन टू थीटा का, सो टू पाई एक्स ये बाई टू आ जाएगा और ये हमें we x zero की वैल्यू गिवन है। तो ये जो वी हमें निकालना है that is homogeneous, ठीक है, होमोजीनियस Boundary Condition है इसकी। और जो केस नंबर वन के अकॉर्डिंगली फिर इसका सोल्यूशन क्या होगा, वी एक्स टी हमें मिलेगा, this is equals to summation n is equals to one, this summation is running from n is equals to one to infinity d n sine ये हो जाएगा n pi x by L e to the power minus के एन का स्क्वायर पाई का स्क्वायर एल का स्क्वायर, और यहाँ पर जो वेरिएबल जिस भी फॉर्म में हम कर रहे हैं वेरिएबल क्या था, टी है, ओके। एंड यहाँ पर ये जो डी एन है उसको कैलकुलेट करने का क्या फॉर्मूला था, D n is equals to two by L होता है, इंटीग्रेशन होता है हमारा ज़ीरो टू एल, ये आपको याद रखना पड़ेगा। फंक्शन यहाँ पर हम जी एक्स ले लेते हैं, this is equals to sine यही n pi x by L d x, ठीक है। तो ये आपको जो केस नंबर वन में मैंने आपको बताया था वही मैंने फॉर्मूला लिखा हुआ है, इन दोनों को आपको अच्छे से लर्न होना चाहिए। एक भी चीज़ अगर इधर उधर हो गई तो फिर पूरा ही सोल्यूशन रॉन्ग हो जाएगा। तो डी एन पहले हम कैलकुलेट करेंगे, डी वन डी टू, और ये हम इस समेशन में पुट करेंगे। ओके, तो डी वन देखिए पहले कैसे कैलकुलेट करना है। यहाँ पर एल की वैल्यू आपको कहाँ से मिलेगी, जो यहाँ पर मैंने डी एन में जो आप ये एल देख रहे हो इसकी वैल्यू आपको मिलती है यहाँ से कि जो आपका एक्स है वो किससे लेस है, तो यहाँ पर एल की वैल्यू आपके पास आ गई वन। सो इसमें हम ये जो मैंने लास्ट में फॉर्मूला लिखा है डी एन का, तो यहाँ पर हम एल की वैल्यू वन पुट करेंगे। नाउ अब बात आती है कि जी एक्स की जगह पर आपको क्या पुट करना है, तो देखो आप बिल्कुल उसी कॉन्सेप्ट से चीज़ों को याद रखिए। जब मैं यू की बात कर रही थी तो मैंने आपको बताया था कि जब हम you x zero calculate करते हैं तो ये हमारा क्या होता है, एफ एक्स होता है। और जब आप ज़ीरो टी एक तो ये हो गया u of u of zero t and u of one t. जब इसकी वैल्यू आप कैलकुलेट करते हो, ये आपको क्या बताते हैं, ये आपको बाउंड्री कंडीशंस बताते हैं। उसी सिमिलर तरीके से जब आप v की बात कर रहे हो तो we x zero आपको क्या देगा, जी एक्स देगा फंक्शन। मैं यहाँ पर एफ एक्स इसलिए नहीं लिख रही हूँ क्योंकि फिर वो सेम फंक्शन हो जाएगा, इसलिए मैंने किसी और फंक्शन जी का इस्तेमाल यहाँ पर किया है। तो ये जो आपको जी एक्स है वो कहाँ से मिलेगा, वो आपको मिलेगा इस we x zero से, और इसकी वैल्यू जस्ट हमने अभी कैलकुलेट की है और वो रही ये, ठीक है। तो अब आपको सबकी वैल्यूज़ पता चल चुकी हैं, हम इस डी एन इसमें पुट करेंगे तो ये आपके पास डी एन की वैल्यू आ जाएगी। D N is equals to two by L था तो मैंने वन, एल की जगह पे वन पुट कर दिया, ये हो जाएगा ज़ीरो टू एल था तो यहाँ पर भी वन आ जाएगा। जी एक्स की जो वैल्यू थी that was sine two pi x by two जो था वो मैंने बाहर कर दिया है, मतलब वन बाई टू मैंने बाहर कर दिया। और इसके बाद था यहाँ पर sine n pi x by L और डी एक्स। अब देखिए टू से टू तो कैंसिल हो गया। अब आपको जो D one D two D three calculate करना है, ऐसा नहीं है कि आप बैठ के आराम से पूरा डी वन डी टू इसको कैलकुलेट कर रहे हैं एंड तक, ठीक है, वो पॉसिबल भी नहीं है और कैलकुलेशन तो फिर वो चलती जाएगी, नेवर एंडिंग है, ठीक है, क्योंकि एन की जो वैल्यू है वो हम क्या कहते हैं कि summation this one is running from infinity. तो हमें सॉल्व कैसे करना होता है इस चीज़ को, जब मैं यहाँ पर एन की वैल्यू को वन पुट कर दूँगी तो ये हो जाएगा पाई एक्स, और जब मैं एन की वैल्यू को यहाँ पर टू पुट करूँगी तो sine two pi x already मेरे पास यहाँ पर है और ये एक sine two pi sorry sine two pi x मुझे यहाँ से मिल जाएगा। तो आप देखोगे कि हर केस में आपको एक बार, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर सिर्फ पाई एक्स होता तो मेरे को n is equals to one रखने पर यहाँ पर मुझे दो साइन, दोनों साइन के मिल जाते, एंगल सेम हो जाता। यहाँ पे पहले मैं एल की वैल्यू वन कर देती हूँ, अब आपको अच्छे से समझ में आएगा। Okay, so I was saying कि आपको ये देखना है कि ये जो एंगल है और ये जो एंगल है, मैं जब एन की वैल्यू यहाँ पर टू पुट करूँगी तो मेरे पास केस कुछ ऐसा हो जाएगा sine square two pi x, और मुझे इसका इंटीग्रल निकालना होगा। और इस केस को छोड़कर, मतलब n is equals to two वाले केस को छोड़कर, जब आप एन की वैल्यू वन पुट करोगे या थ्री पुट करोगे, इन सारे केसेस में आपके जो ये दोनों साइन वाले फंक्शंस हैं ये दोनों अलग अलग होंगे। तब आपको sine A into sine B ये इंटीग्रेट करना पड़ेगा। क्लियर है इस बात, ये बात आपको? तो मैं क्या करती हूँ कि जो पहले वो वैल्यू एन की चूज़ कर रही हूँ जिससे मेरा जो फंक्शन है, जो मेरा दोनों साइन के जो फंक्शंस हैं उनका एंगल सेम हो जाए और मैं साइन स्क्वायर को कैलकुलेट कर सकूँ। तो यहाँ पर थोड़ा सा सिंप्लीफाई पहले कर लेते हैं।
Put pi x is equals to y, ठीक है, इसको पूरा हम वाई कर देते हैं तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा pi d x is equals to d y, और डी एक्स क्योंकि मुझे डी एक्स की वैल्यू चाहिए तो डी एक्स यहाँ से मुझे मिल जाएगा डी वाई बाय, जब आप वैल्यू पुट करोगे तो ये हो जाएगा आपका d n is equals to integral, यहाँ पे हो जाएगा साइन टू वाई और ये हो जाएगा cos, sorry sine n y, और डी एक्स की जहाँ पे हो जाएगा d y, one by pi इधर आ गया क्योंकि सब्सटीट्यूशन किया है तो लिमिट चेंज हो जाएंगी, और ये हो जाएगा ज़ीरो टू पाई। अब हम निकालते हैं सबसे पहले डी टू की वैल्यू, और ये हो जाएगा हमारा d two is equals to one by pi, limit हो जाएगी ज़ीरो टू पाई, और यहाँ पे हो जाएगा sine square two y and d y. इस साइन स्क्वायर को हम कॉस की फॉर्म में चेंज कर लेते हैं। हमें पता है कि कॉस टू थीटा किसके बराबर होता है, one minus sine square theta के बराबर होता है। यहाँ पर जो हमारी थीटा की वैल्यू है वो क्या है, टू वाई। इसको आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ से आपको मिल जाएगा sine square theta is equals to one minus cos two theta by two. यहाँ पर हम पुट करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा वन बाई पाई, लिमिट हो जाएगी हमारी ज़ीरो टू पाई, इसको मैं अलग अलग लिख दे रही हूँ। यहाँ पे हो जाएगा हाफ, ये हो जाएगा d y minus and this will be half cos two theta की जगह पर टू वाई आ जाएगा, मतलब फोर वाई हो जाएगा, this will be d y, और लिमिट हमारी चलेगी ज़ीरो टू पाई। जब हम इसका वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा one by y, one by pi, और ये हो जाएगा वाई, लिमिट लग जाएगी हमारे पास, इसकी लिमिट हो जाएगी ज़ीरो टू पाई, और माइनस हाफ, इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा sine four y by four नीचे आ जाएगा, लिमिट हो जाएगी हमारी ज़ीरो टू पाई। इसको जब आप सॉल्व करोगे वन बाई पाई हो जाएगा, upper limit minus lower limit, यहाँ पर मिल जाएगा पाई बाई टू माइनस का हाफ। जब हम यहाँ पे पुट करेंगे तो ये जाएगा sine, sine four pi by four, जब हम ज़ीरो पुट करेंगे तो वो ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास एट, साइन फोर पाई की वैल्यू ज़ीरो होती है तो ये पूरा आपका ज़ीरो ही हो जाएगा वैसे भी, और डायरेक्टली भी आप यहाँ से ही ज़ीरो ऑलरेडी पता लग रहा है तो ये वहाँ से भी ज़ीरो ही हो जाएगा। वैल्यू यहाँ पर आपको मिल जाएगी, पाई से पाई कैंसिल हो रहा है, पाई से पाई कैंसिल हो रहा है और आंसर आपको मिल गया हाफ। तो डी टू की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली, d two is equals to half. इसी तरीके से हम क्या करते हैं, पहले डी वन की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं, मतलब जब एन की वैल्यू टू के बराबर नहीं होगी तो बाकी की जो एन की वैल्यूज़ बचती हैं उनके लिए क्या वैल्यूज़ आएंगी। जब आप डी वन कैलकुलेट कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि बाकी की वैल्यूज़ क्या है। काफ़ी बार हमें डी वन डी थ्री भी कैलकुलेट करके पता चल सकता है कि क्या पैटर्न है, आगे की वैल्यूज़ क्या होंगी। ओके, जैसे ज़रूरी नहीं है, जैसे इस केस में क्या था कि एन की वैल्यू टू रखने पर आपको वो, वो साइन स्क्वायर बन रहा था। अलग अलग केसेस में अलग हमें सिचुएशन मिल सकती है। तो अभी मैं आपको बता रही हूँ कि डी वन हम कैलकुलेट कर रहे हैं। यहाँ पर हमारे पास वैल्यू थी वन बाई पाई, लिमिट थी हमारी zero to pi and sine two pi था यहाँ पर और वो एन पाई था, तो हम वन क्योंकि डी वन की वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं तो ये हो जाएगा साइन वाई डी वाई। यहाँ पर साइन ए साइन बी का जो फॉर्म बन रहा है तो हम फॉर्मूला पुट कर देते हैं sine A sine A sine B, ये हमारा होता है ट्वाइस जब यहाँ पर टू होता है। So two sine A sine B is equals to cos A minus B minus cos A plus B. तो क्या करते हैं कि टू मल्टीप्लाई कर देते हैं और टू डिवाइड यहाँ पर कर देते हैं और ये जो ऊपर है ये आपका बन जाएगा two y minus y, okay, और ए प्लस बी है तो ये हो जाएगा आपके पास थ्री वाई। तो ये d one d one is equals to one by two pi, limit हो जाएगी आपकी ज़ीरो टू पाई, ये हो जाएगा cos two y minus y y minus cos three y d y. मैं इनको दोनों को अलग अलग कर देती हूँ, जगह ज़ीरो टू पाई ये पूरा मल्टीप्लाई हो रहा है। कॉस वाई हो जाएगा आपके पास साइन वाई, लिमिट हो जाएगी zero to pi minus again ये हो जाएगा आपका साइन थ्री वाई, लिमिट हो यहाँ पे आ जाएगा थ्री, लिमिट हो जाएगी zero to pi, one by two pi बाहर था। ओके, जब आप वैल्यू पुट करोगे तो ये आपका हो जाएगा, जैसे आप पाई पुट करोगे ज़ीरो हो गया, यहाँ पर पाई पुट किया ज़ीरो हो जाएगा, ये पूरा ज़ीरो हो गया तो ये भी ज़ीरो हो गया, डी वन की वैल्यू क्या आ जाएगी ज़ीरो। इसी तरीके से आप डी थ्री की वैल्यू वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो वो भी क्या आ जाएगा ज़ीरो। देखो आपको पता कैसे चल रहा है कि बाकी सारी वैल्यूज़ भी ज़ीरो हो जाएंगी, आपको आप ये देखिए कि यहाँ पर बस एन की वैल्यू तो चेंज हो रही है, एक बार थ्री आ जाएगा फिर फोर आ जाएगा, बट फॉर्मूला हमेशा किसका बनेगा, two sine A sine B का बनेगा। ओके, और वो किसके बराबर होता है, हमारा कॉस के बराबर होता है। जब भी कॉस का इंटीग्रेशन करेंगे तो वो साइन आएगा, लिमिट तो हमेशा पाई की फॉर्म में ही चल रही है, एंड we know that कि sine pi sine two pi sine three pi ये हमेशा जीरो वैल्यू देते हैं। तो मतलब जब एन की वैल्यू टू नहीं है, जब एन की वैल्यू टू नहीं है तो हमेशा जो डी एन की वैल्यू हमें मिल रही है वो ज़ीरो मिल रही है, बस डी टू पर ही हमें एक वैल्यू मिली थी and that was half. Okay, तो जो समेशन हमारा जो सोल्यूशन था वो ये था, समेशन चलता है हमारा, तो इस समेशन में बस हमें क्या है डी टू की वैल्यू मिलेगी, बाकी जब आप डी वन डी थ्री वगैरह की वैल्यूज पुट करोगे तो वो हमेशा ज़ीरो हो जाएगा। तो अब हम इसमें वैल्यू पुट कर रहे हैं, ये समेशन हट जाएगा और डी टू की वैल्यू बस आपको लिखनी है। This is equals to V X T is equals to half and ये हो जाएगा साइन हाफ क्यों आ रहा है, क्योंकि ये आपकी डी टू की वैल्यू है, ठीक है। मैं यहाँ पे सोल्यूशन की फॉर्म लिख दे रही हूँ, जैसे आप लोगों को पता रहे कि वैल्यू किस तरीके से पुट की जा रही है। ये वी एक्स टी था समेशन, और यहाँ पर डी एन था, then sine n pi x by L e to the power minus k n का स्क्वायर, यहाँ पे जो पाई है उसका स्क्वायर, और यहाँ पे जो एल है उसका स्क्वायर, और जो टी वेरिएबल चल रहा है वो मतलब टी, ठीक है। एक यहाँ पर साइन का रहता है, मतलब जब साइन लिख रहे हो तो वहाँ पर एक्स वेरिएबल रहता है, जब एक्सपोनेंशियल लिख रहे हो वहाँ पर टी वेरिएबल रहता है। तो ये थी हमारी सोल्यूशन की फॉर्म। तो यहाँ पर सिर्फ हमें डी टू की वैल्यू पुट करनी थी, इसलिए मैंने हाफ लिख दिया। पाई की यहाँ पे एल की वैल्यू क्या थी, वन, तो ये हो जाएगा आपके पास साइन, एन की वैल्यू क्या पुट करनी है, टू, क्योंकि बस टू के लिए ही हमें सोल्यूशन मिला है। तो ये हो जाएगा साइन टू पाई एक्स, ये वन हो गया था, e to the power k की वैल्यू भी वन थी तो माइनस एन की वैल्यू यहाँ पर टू थी तो फोर हो जाएगा, एंड पाई स्क्वायर एल की वैल्यू वन थी तो ये आ गया टी, वी एक्स टी की ये वैल्यू आ गई हमारे पास। उसके बाद हमें तो यू एक्स टी की वैल्यू चाहिए थी क्योंकि वही हमारा सोल्यूशन था और उसमें हमें प्लस करना था, plus a x plus b, और इसमें हमें ए की वैल्यू मिली थी वन, तो ये हो जाएगा एक्स, बी की वैल्यू हमें मिली थी वन, दोनों की वैल्यू वन वन थी, तो यहाँ पर हो जाएगा वन, ठीक है। तो ये आपके पास सोल्यूशन आ गया यू का, यू एक्स टी का, ये है हमारा सोल्यूशन। तो अब I hope आप लोगों को पता लग गया होगा कि Non homogeneous Boundary Condition में जो हीट इक्वेशन की बात होती है उसमें किस तरीके से सोल्यूशन निकाला जाता है, वी एक्स टी किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, ए और बी की वैल्यू को किस तरीके से कैलकुलेट करना है। इसको निकालने के बाद मतलब ऑलमोस्ट ये हमारा सोल्यूशन आ चुका है, बट क्योंकि, अ, ऑप्शंस में हमसे किसी पर्टिकुलर, अ, वैल्यूज़ पे पूछा गया है तो वो हम चेक करेंगे कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है और कौन सा नहीं। ये मैं डी टू यहाँ से हटा रही हूँ। पहला जो पूछा गया है वो है you half और वन बाई फोर पर, तो जहाँ एक्स है वहाँ पर हम हाफ पुट कर देंगे, टू पाई, ये हो जाएगा one by two e to the power minus four pi one by four and x की जगह पर आ जाएगा हाफ प्लस वन, तो टू से टू कैंसिल, फोर से four cancel, this is equals to one by two sine pi, sine pi zero जगह, तो मतलब ये पूरी ही टर्म जो है वो हमारी ज़ीरो हो गई, आगे कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। और ये हमारे पास आ गया थ्री बाई टू, ओके। और ऑप्शन में भी थ्री बाई टू ही बोला गया था, तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। सेकेंड है, हमें वैल्यू कैलकुलेट करना है हाफ और हाफ पे, तो ये आपके पास हो जाएगा हाफ साइन टू पाई, एक्स की जगह पर हाफ आ जाएगा, e to the power minus four square, t की जगह पर हाफ आ जाएगा, देन प्लस में एक्स था हाफ प्लस वन। अगेन ये जो साइन टू पाई वाला जो पोर्शन है वो आपका ज़ीरो हो जाएगा, मतलब आप कैंसिल भी कर दे रहे हो, sine pi again is zero, तो ये पूरा ज़ीरो हो गया, ये वैल्यू आ गई थ्री बाई टू और क्वेश्चन में हमें थ्री बाई टू ही गिवन था तो बी ऑप्शन भी हमारा करेक्ट हो गया। थर्ड ऑप्शन में पूछा है यू की, यू हमें कैलकुलेट करना है वन बाई फोर और थ्री बाई फोर पे, तो वैल्यूज़ हम पुट कर देते हैं। This is equals to half sine two pi, x की जहाँ पे पुट कर देंगे one by four e to the power minus यहाँ पे हो जाएगा फोर पाई स्क्वायर इंटू में थ्री बाई फोर पुट कर दिया, एक्स प्लस वन था तो ये हो जाएगा फोर, ठीक है। तो यहाँ से हम कैंसिल करेंगे हो जाएगा pi by two, pi by two की वैल्यू होती है वन, तो यहाँ पर आ जाएगा half e to the power minus four से फोर कैंसिल, ये हो जाएगा three pi square and this is five plus five by four, और यही हमें ऑप्शन में भी गिवन था, ये करेक्ट हो गया। लास्ट ऑप्शन है यू की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है वन बाई फोर वन पर, अगेन ये जो है वन बाई टू हो जाएगा क्योंकि पाई बाई टू बन रहा है तो वन हो जाएगा, sine pi by two is equals to one and ये हो जाएगा minus four pi by square, t की वैल्यू वन है इसलिए सिर्फ इतना ही आ जाएगा, और अगेन यहाँ पे सेम सिचुएशन फोर, हाँ one by four plus one that is five by four, और यही हमें ऑप्शन में गिवन था। इसके चारों ऑप्शन करेक्ट थे और कैसे कैलकुलेट करना है वो मैंने आप लोगों को बता दिया। सो आई होप आपको दोनों जो केसेस मैंने डिस्कस किए हैं वो आपको क्लियर हो गए होंगे। जो थर्ड वाला केस था जिसमें मैंने बताया इनफाइनाइट डोमेन वाला, उसके लिए मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, वो आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो मैंने आप लोगों को दो टॉपिक्स बताए, heat kernel वाला और जब दोनों एंड्स इंसुलेट कर दिए जाते हैं, वो दोनों टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे। Then we will start wave equation और उसके बाद laplace का स्टार्ट करेंगे एंड उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे। Thank you.